Hi guys, welcome back to the channel mister kitchen और मैं हूं सुमित। आज हम लोग एक ऐसे सब्सटेंस के बारे में बात करने वाले हैं जो कि जेनिथ न्यूट्रिशन की तरफ से है, स्पोर्ट्स वाले इनकी कैटेगरी में आता है। एल ARGININE है, ये डाइटरी सप्लीमेंट है, हमारे अंदर में स्ट्रेंथ लाता है, एंड्योरेंस लाता है, प्रीमियम ग्रेड सप्लीमेंट है, मसल का जो दर्द होता है, फटीग होता है, उसे कम करता है। और सबसे अच्छी बात यह है, अब इसकी अंदर में क्या क्या फ़ायदे हैं वो अब मैं आपको बताने वाला हूँ। जिन लोगों को मस्कुलैरिटी चाहिए ना अपने बॉडी के अंदर में, यानी कि Muscles चाहिए जिनमें नर्व बिल्कुल ऐसे मोटी मोटी नज़र आए, ये उसके लिए है। अब जिन लोगों का ब्लड प्रेशर लो रहता है ना, उन लोगों की नर्व्स पतली हो चुकी है, अंदर से उसका जो हॉलो है ना वो कम हो चुका है, तो उसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल। जिन लोगों के घुटने में दर्द है, कहीं पर भी दर्द है, वो इसलिए दर्द है क्योंकि उनकी नर्व्स पतली हो चुकी है और वो जो पतली हो चुकी है ये उसे मोटा करता है। अब ये चीज़ क्या है भैया कि वो उसे मोटा कर देता है? एक्चुअली चीज़ ये है, ये है एल ARGININE. ये एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि एमिनो एसिड है। हमारी बॉडी के अंदर में टोटल ट्वेंटी टाइप्स के एमिनो एसिड्स होते हैं, ठीक है। ये उनमें से कंडीशनल एमिनो एसिड है। वैसे तो दो टाइप के आपने एमिनो एसिड सुने होंगे, लेकिन टोटल ट्वेंटी टाइप हो जाते हैं और ये कंडीशनल एमिनो एसिड है। अब इसका काम क्या होता है? इसका काम सिर्फ और सिर्फ इतना है कि हमारी बॉडी के अंदर में प्रोटीन को अच्छे से तोड़ना, प्रोटीन को अच्छे से अपनी बॉडी के अंदर में सिंथेसाइज करना, ये इसका असली काम है, ठीक है। और इसका जो दूसरा काम है वो है ये कि आपकी नर्व्स जहाँ जहाँ पे मतलब पतली हो चुकी हैं, ये उसे खोलता है, हमारी नसों को खोलने का काम करता है एल ARGININE, जेनिथ न्यूट्रिशन की तरफ से है। ये जो एल ARGININE सब्सटेंस है काफ़ी सारी ब्रांड्स बनाती हैं, जेनिथ न्यूट्रिशन भी बनाती है। मुझे ये वाली ब्रांड पर्सनली अच्छी लगती है, मेरे अब इसके ऊपर में भरोसा है, इसलिए इसकी वीडियो मैं डालता हूँ, ठीक है। अब अगर आप इसे लेना चाहें तो इसकी क्वांटिटी जो होती है हंड्रेड थाउजेंड मिलीग्राम इसकी होती है पर सर्विंग के अंदर में, ठीक है, हंड्रेड नहीं थाउजेंड होती है। आप इसके जो कैप्सूल्स है वो आप डॉक्टर की हेल्प से आप इसे ले सकते हैं, ठीक है। खुद से एक्सपेरिमेंट्स मत किया करें अपनी बॉडी के ऊपर में। मेरे को डॉक्टर ने सजेस्ट किया था इसलिए इसे मंगाया गया, इसलिए इसे यूज़ किया गया, ठीक है। वो इसलिए होता है, कई बार डॉक्टर इसे दवाई के तौर पर भी देते हैं उन लोगों को जिनके घुटने में, हाथों में दर्द होती है, वो इसलिए होती है, ठीक है। कई बार अगर ऐसी कोई सिचुएशन है कि नसें पतली हो गई हैं इसलिए दर्द हो रही है, तो इसका यूज़ किया जाता है एज अ मेडिसिन, और इसे एज अ सप्लीमेंट भी यूज़ करते हैं जिम में जिन लोगों को मस्कुलैरिटी वाली अपनी बॉडी चाहिए होती है, ठीक है। मतलब भी ऐसी वाली बॉडी जिसके अंदर में नसें एकदम नज़र में आए मोटी मोटी, ठीक है, ये उन लोगों के लिए होता है। और इसका थर्ड जो बेनिफिट है वो है सेक्सुअल डिसफंक्शन में, ठीक है, Erectile Dysfunction जो होता है, लड़कों को Erectile Dysfunction होता है। अब Erectile Dysfunction का जो हिंदी मीनिंग है वो आप गूगल पे जाके सर्च एक बार कर ले, आपको समझ में आ जाएगा ये किस लिए है, ठीक है। अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो उसे Erectile Dysfunction ख़त्म होता है काफ़ी हद तक। और वो क्यों होता है? एक्चुअली सारा काम तो नसों का है, नसें वहाँ पे पतली हैं, वहाँ पे ब्लड फ्लो नहीं हो पा रहा है, इसलिए Erectile Dysfunction हो जाता है। अगर इसे हम खाते हैं तो Erectile Dysfunction ख़त्म हो जाता है, क्योंकि नसें वहाँ पे मोटी हो जाती हैं, मोटी होने से वहाँ पे ब्लड फ्लो ज़्यादा जाता है और आराम से हमारा Erectile Dysfunction जो है वो ख़त्म हो सकता है, ठीक है। इसके मैंने आपको तीन फ़ायदे बताए और सबसे ज़्यादा इसका फ़ायदा जो है यूएसए में हो, कनाडा में हो, अमेरिका में हो, सबसे ज़्यादा इसका जो फ़ायदा है, इंडिया में भी आजकल इसका जो फ़ायदा है वो लोग जिम में लेते हैं जिन्हें Vascularity वाली बॉडी इससे चाहिए होती है, या इसका फ़ायदा वो लोग लेते हैं जिनकी बॉडी में पेन रहती है, ठीक है। मतलब कहीं कहीं पे अगर नसें अगर पतली हैं तो आपके हाथों में पेन है, या अगर आप जिम भी कर रहे हो तो कहीं पे अगर आपको बार बार एक ही जगह पे आपको मोच अगर आ जा रही है या वहाँ पे हाथ नीला पड़ जा रहा है तो उसका साफ सा रीज़न है कि वहाँ पे ब्लड फ्लो कम है। बाकी मेरे हिसाब से आप ये खुद से एक्सपेरिमेंट मत करें अपनी बॉडी के ऊपर में, एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, ठीक है, उन्हें इस वीडियो के बारे में बताएं, इस प्रोडक्ट के बारे में बताएं, ठीक है, कि ऐसी ऐसी बात है, क्या मेरे अंदर ऐसी प्रॉब्लम है तो मैं इसे ले सकता हूँ क्या। तो फिर आपको डॉक्टर अगर सजेस्ट करे तो आप इसे ले सकते हैं, जितनी क्वांटिटी आपको डॉक्टर सजेस्ट करे उतनी आप ले सकते हैं। वैसे मेरे हिसाब से एक कैप्सूल डेली का अगर आप लेते हैं तो बॉडी के अंदर में ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाती है, नॉर्मल ब्लड प्रेशर हो जाता है। That's it. अब ये जो है एल ARGININE, इसके ऊपर में काफ़ी सारी वीडियोस हैं यूट्यूब के ऊपर में भी, काफ़ी सारी इसके बारे में डिटेल में बातें, ब्लॉग्स वगैरह भी बताए गए हैं, ठीक है। आप उनके ऊपर में भी आप सर्च वगैरह कर सकते हैं, अपने डॉक्टर से भी मिल सकते हैं। बाकी इसे मैं इसे कैसे लेता हूँ, एक कैप्सूल डेली का इसे मैं ले लेता हूँ, that's it. सुबह के टाइम पर मिल्क के साथ में लें या पानी के साथ में, एज सच कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बाकी पानी के साथ में ये वाला कैप्सूल ज़्यादा अच्छा रहता है। बस एक कैप्सूल मैं ले लेता हूँ पानी के साथ में, इनफ हो जाता है, ठीक है। एक्चुअली मुझे जो प्रॉब्लम थी वो थी कि मेरे हाथ पर ना बार बार फैटीग हो जा रही है, मेरे राइट हैंड के ऊपर में बार बार ना ब्लड का जो फ्लो है वो कम हो जा रहा है, वो इसलिए वहाँ पे ना नसें पतली हो गई हैं, बस इसलिए। और एक ही नस मेरी पतली हुई है। बाय।